एलो एवरिवन दिस इन मंता सामर्या खंडेवाल एंड यह वाचिंग MSK Chemistry तो मेजर्मेंट ऑफ मैटर चैप्टर को हम डिसकस कर रहे हैं मैटर के अगर बात होती तो एलिमेंट कमपाउंड और मिक्चर की बात जरूर होगी और अगर आपके इनके रिगार्डिंग कोई भी डाउट है तो हमारा MSK Chemistry Lecture 71 जरूर देखिए it is highly recommended क्योंकि जब मैटर की बात है तो एलिमेंट कमपाउंड बिक्चर की बारे में तो हमें जरूर पता होना चाहिए और वो भी उसके रिगार्डिंग कोई भी डाउट नहीं रहना चाहिए तो आज बात करते हैं Atomic Size की तो जब हम मैटर की बात करते हैं तो उसको बनाने वाले जो ताइनी पार्टिकल्स है वो है या तो Atoms होंगे या Molecules होंगे हमने क्या वर्ड यूस किया है ताइनी पार्टिकल्स मतलब यह पार्टिकल साइज में कैसे हैं बहुत ज़्यादा चोटे हैं और यह जो Atom है इसका Size कैसे मेजर करें क्योंकि वह बहुत चोटा पार्टिकल है तो इसकी जो size है, उसको determine किया जाता है radius के form में, ये atom आप देख सकते हैं, atom के center में ये होता है इसका nucleus जिसमें proton और neutron रहते हैं, और ये जो circular paths आप देख रहे हैं, इन्हें हम कहते हैं electron orbits क्योंकि इनमें electrons घुमते हैं, तो जो atom का size होता है, वो actually इसकी nucleus से ये जो outermost shell है, इसके बीच का जो distance है, वो atom का size होता है, उसको हम atom की radius कहते हैं, अब सवाल ये उठता है कि ये atom बहुत चोटा है, तो इसकी size को measure करने की unit क्या है, तो यहां हम देख लेते हैं, electron, proton and neutron are the fundamental subatomic particles of an atom, center of an atom is called nucleus and circular parts around the nucleus are called electron orbits, हम बच्चों के लिए वीडियो notes form में बनाते हैं, ताकि आपको कोई दिक्कत ना हो, आप just इनका screenshot लेके folder बना के रखें और आपका exam में कोई दिक्कत ना हो, So, atomic radius of an isolated, isolated term हमने क्यों यूज किया है, isolated का मतलब होता है, when atom is not involved in bonding, क्योंकि वो covalent or ionic bond बनाता है, तो यहां पे जब आप size मा discuss करेंगे, तो आप यह मानेंगे कि atom isolated है, और वो bonding में involved नहीं है, So, atomic radius of an isolated atom is the distance between the nucleus of an atom and its outermost orbit, तो यहां पे यह वाला distance और यहां पे यह वाला distance, Outermost orbit के साथ distance को, nucleus और Outermost orbit की वीच की distance को हमें consider करना है, So, atomic radius is expressed in nanometer, nanometer यह term आपको याद रखनी है, अब यह किसकी equal होता है, 1 meter is equal to 10 to the power 9 nanometer, यह आपको अच्छे से याद रखना है, और यह 1 nanometer किसकी equal हो जाएगा, 10 to the power minus 9 meter की, So, atomic size depends on the number of electron orbits in the atom, जैसे यहां पे size बड़ा होगा atom का, और यहां पे size कैसा होगा, चोटा होगा क्योंकि orbits में अंतर है, greater the number of orbits, larger the size, अब यहां पे हम कुछ examples लेते हैं, और approximate size atoms और molecule की यहां पे discuss करते हैं, आप hydrogen atom देख सकते हैं, यह सबसे छोटा atom होता है, इसका size है 10 to the power minus 10 meter, meter में यह ध्यान रखना है, आप इसके आगे क्या लिखेंगे, meter, ठीक है, अब यह minus 10 में है, minus 10 का मतलब यह है कि इसका size छोटा है, और water molecule इसका size 10 to the power minus 9 meter, और hemoglobin molecule यह देख सकते हैं, इसका मैंने यहां पे picture भी paste किया है, इसका size 10 to the power minus 8 meter, तो hemoglobin molecule का size बड़ा होता है, water molecule का size 10 to the power minus 9 meter, और hydrogen atom का मतलब 10 to the power minus 10 meter, तो size इनका बहुत छोटा होता है, याद कैसे रखेंगे, 8, 9, 10, इसके आगे minus लगाना है, हिमोगलोबिन molecule आप ध्यान रख सकते हैं, इसका size सबसे बड़ा होता है, और hydrogen atom इसका size तो smallest होगा ही होगा, अब बात करते हैं, modern instruments used to measure the size of atom, क्योंकि normal microscope से हम इसका size measure नहीं कर सकते, इसके लिए highly sophisticated microscope की जुरत होती है, क्योंकि atoms are very tiny, very very tiny particles, बहुत छोटे particles हो सकते हैं, तो यहाँ आप देख सकते हैं, microscope image of iridium atom, iridium का symbol होता है IR, periodic table में आप इसे देख सकते हैं, तो जो microscope यहाँ पर हम use करते हैं, वो कौन से हो सकते हैं, field ion microscope, electron microscope, scanning tunneling microscope, so these microscopes have the capacity to show enlarged images of the atom, तो इस तरीके से atomic size की हमने आज बात की, I hope आपको वीडियो पसंद आये होगा, प्लीज सब्सक्राइब आर चैनल, शेर आवर वीडियो और एक लाइक ज़रूर करें, थेंक्यो फोर वाचिके मिस्की केमिस्ट्री,